वेलो फ्रेंड्स वेल्टम टू माई यूट्यूब चैनल आज हम करेंगे कोशन नंबर सेवन मैंशुरेशन चेप्टर क्लास एर्थ का इससे पहले के लेक्चर में हम फस्स पूशन कर चुके हैं मैं आपको सजेस्ट करूंगा यदि अभी तक आपने वह वीडियो नहीं एडियो पनेरे प्रेंटि एक वेल्टियूड हमें एक पैडलो कराम घीवन है जिसके हमें 2 सड्विभन है अगिश्टर की मनें क्या पदाकरने हैं हमें रेश्यो पहता करना है इनके एल्टिटिट्व में यह सईए और एफए का हमें रेश्यों पता करते हैं तो आई जानत एक पर यह smaller side को base लेते हुए area of parallelogram का formula लगाना है और दूसरी बार हमें इस larger side को base लेते हुए area of parallelogram का formula लगाना है यह formula हमें quotient में two time put करना है उसके बाद हमें divide कर देना है इनको is equal to में लेके divide कर देना है आप यह formula लिख लेजएगा अब यहाँ पर लिखेगा area of parallelogram area of parallelogram with smaller side with smaller side is equal to b into में h सबसे पहले हम area of parallelogram निकालेंगे smaller side को base मानते हुए यहाँ पर लिख लिख लिए base हमें 3.2 है तो यहाँ पर लिख लिख लिए 3.2 into में h की जगे आप मान सकते हैं कि उसकी height है इतका altitude है c तो आप यहाँ पर c मान सकते है smaller side को base लेतो है ऐसे आप निकालेंगे area of parallelogram with larger side area of parallelogram with larger side यहाँ पर आपको same form लगाने है v into match अब यहाँ पर आप value put कीजिए जो हमनी larger side है वह हमारा base होगा है यहाँ यहाँ पर लिखेंगे और into में इसका जो altitude होगा आपके बार altitude होगा FB अब दोस्तों में क्या निकालनी है हमें निकालनी है ratio of parallelogram तो अब क्या करना है ratio निकालने के लिए आपको इन दोनों को is equal to में put कर दीजिए 3.2 into में PE is equal to 4 into में FA अब हमें यह जो CE और FA यह altitude है इस parallelogram के तो हमें यही पता करना है कि इनका ratio क्या होगा तो अब यह 4 यहाँ पर multiply में है तो इदर आके वो divide हो जाएगा तो आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं 3.2 divided by 4 यहाँ पर आके divide हो जाएगा और यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर होगा CE और FA divided by CE FA divided by CE यहाँ पर क्योंकि CE इदर आजएगा और 4 यह 3.2 के नीचे चला जाएगा अब आप इसको solve किजिए यहाँ पर जब आप करोगे इसको solve तो यह हो जाएगा 3.2 है तो आप इसको 32 मान लीजिए उसको point की 10 आप 4 के पास लगा दीजिए तो 40 बन जाएगा अब यहाँ पर आप is equal to फिर यह लिख लेजिए FA divided by CE अब इसको आप solve करेंगे यह 34 divided by 40 को आप solve करेंगे तो यह आपको पता है कि यह 8 के टेबल से डिवाइड हो जाएगा तो हमारे पास आएगा 4 divided by 5 is equal to यहाँ पर आपके लिख लेजिए FA divided by CE तो हम कह सकते हैं जो हमारी रेशो आई है वह आई है 4 ratio 5 कितने आई है 4 ratio 5 हमारी रेशो आई है ratio of altitude निकल है हमारा तो यह हमें कोशन में पता करना था कि हमारा ratio का altitude क्या है ratio में what is the ratio of their altitude वह हमारी ratio of altitude है 4 ratio 5 यह दि दोस्तों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यह चैनल सब्सक्राइब कर ले थेंक्स पर वाचिंग